हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप एनएसडीएल की वेबसाइट से ऑनलाइन पैन कार्ड के अंदर कुछ करेक्शन कर रहे हैं या फिर न्यू पैन कार्ड के लिए अप्लाई कर रहे हैं या फिर पैन कार्ड को प्रिंट करने के लिए एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर रहे हैं, जो भी काम आप अपने पैन कार्ड में करेक्शन कर रहे हैं, न्यू पैन कार्ड के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो इसके लिए आपको एनएसडीएल की वेबसाइट पर जाके आपको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना होता है। इसमें रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको एक टोकन नंबर जनरेट होता है। टोकन नंबर जनरेट होने के बाद आप अपनी एप्लीकेशन में करेक्शन कर सकते हैं या फिर न्यू पैन कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के बाद देखिए आपको पेमेंट करनी होती है। पेमेंट आपकी सक्सेसफुल हो जाने के बाद आपको करना होता है आधार ऑथेंटिकेशन। चाहे आप ई के वाई सी के थ्रू आपको अगर कर रहे हैं तो इसमें आप आपको आधार ऑथेंटिकेशन करना ज़रूरी है। आधार ऑथेंटिकेशन करने के बाद देखिए दोस्तों, जैसे आप आधार ऑथेंटिकेशन करते हैं तो आपके सामने एक एरर शो होता है। ये एरर क्या है और ये क्यों आता है, यही जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो देखिए दोस्तों, जब आप पैन कार्ड की एप्लीकेशन को फिल करते हैं, ऑथेंटिकेशन करने के बाद आपको एरर शो होता है। इस एरर का रीज़न मेन होता है आधार कार्ड। क्या होता है कि आधार कार्ड में जो आपका मोबाइल नंबर जिससे आप रजिस्टर कर रहे हैं, वो या तो आपके आधार कार्ड के साथ आपका मोबाइल नंबर लिंक नहीं होता है, या फिर क्या होता है एक ही मोबाइल कई आधार कार्ड के अंदर लिंक होते हैं, तभी एरर शो कर जाता है। तो मेनली आधार कार्ड के अंदर मोबाइल नंबर रजिस्टर ना होने की वजह से आपका क्या होता है, ये एरर शो होता है। ये इन्फॉर्मेशन आपको इस एरर के अंदर मेंशन भी होगी कि आपका जो एरर आ रहा है ये आधार के डेटाबेस में मिसमैच होने के कारण आपको एरर आ रहा है। या तो आपके आधार कार्ड में क्या है, आपका name, gender, date of birth आपका मिसमैच है, कुछ भी आपका चेंजेस हो सकता है जब आप फॉर्म फिल कर रहे हैं। तो यहाँ पे मेन रीज़न क्या है, यहाँ पे एक ऑप्शन भी दिया हुआ है कि इसके बाद आपको क्या करना है। अगर आप ऑनलाइन अपने एप्लीकेशन को अप्लाई नहीं कर सकते हैं तो इसके लिए देखिए आपको एक ऑप्शन दिया हुआ है यहाँ पे पैन सेंटर इज़ अवेलेबल. इस ऑप्शन पे जैसे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे एक जो लिंक है, इस पर क्लिक करने के बाद आप नेक्स्ट स्टेप पे आ जाएंगे। यहाँ पे आपको अपना सेंटर सेलेक्ट करना है, आपके आसपास आपको सेंटर सेलेक्ट करना है, यानी पैन का सेंटर आपको शो कर जाएगा। वो आपको कैसे शो करना है ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ। इस पर आपको जाना है, जाके आपको करना क्या है, आपको फिंगर से ही अपना मतलब फिंगरप्रिंट के यूज करके आप अपना पैन एप्लीकेशन में करेक्शन करा सकते हैं, आप न्यू पैन कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, इस लिंक पे क्लिक करने के बाद मैं एनएसडीएल की कस्टमर केयर वेबसाइट पर आ जाऊंगा। यहाँ पे दो ऑप्शन मिलते हैं, आप सर्च कर सकते हैं टीन एफएससी सेंटर्स या फिर सर्च कर सकते हैं आप पैन सेंटर्स। तो आपके नज़दीक जो भी है आप सर्च कीजिएगा, सर्च पैन सेंटर, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है, किस स्टेट के अंदर आप बिलोंग करते हैं। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है अपना। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद देखिए आपके सामने काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन शो हो जाएगी, यानी पैन सेंटर शो हो जाएंगे। उस डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो भी पैन सेंटर आपको शो करेंगे, जो आपके नज़दीक आपके घर के आसपास पैन सेंटर है उसके पे जाके आप फिंगरप्रिंट से अपना पैन कार्ड के अंदर करेक्शन करा सकते हैं या फिर न्यू पैन कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये तो तरीका था कि कैसे आपको पैन कार्ड के अंदर करेक्शन करना है या फिर पैन कार्ड के लिए आप न्यू अप्लाई करना चाहते हैं न्यू पैन कार्ड के लिए तो कैसे अप्लाई करना है। बट अब दोस्तों बात आती है, जब आपको एरर शो कर रहा है तो आपकी पेमेंट कटी है, तो आपकी वो पेमेंट कैसे आपको Refund होगी। वो Refund होगी तो यहाँ पे शो करता है कि जो आपकी पेमेंट Refund होती है वो सेवन वर्किंग डेज में आपका पेमेंट Refund हो जाएगा। अगर आपकी पेमेंट Refund नहीं होती तो आपको क्या करना है, आपको अपने ब्राउजर के अंदर जाना है।
ब्राउज़र के अंदर आपको सर्च करना है N S D L PAN grievance cell, ये आपको सर्च करना है। इसमें देखिए जो पहला लिंक आता है उस पर आपको क्लिक करना है। ये एन एस डी एल जो है आपका वेबसाइट, उसका कस्टमर केयर वेबसाइट है। इस पर आपको क्लिक करके एन एस डी एल की कस्टमर केयर वेबसाइट पे आ जाना है। अब देखिए आपको होम पेज पे कस्टमर केयर ऑफ होम का ऑप्शन शो होगा। इसमें आपको देखिए तीन ऑप्शन मिलते हैं आपको, क्वेरी का, कंप्लेन का और सजेशन फॉर इम्प्रूवमेंट। तो यहाँ पे आपको कंप्लेन के ऑप्शन में जाना है। कंप्लेन के ऑप्शन में जाने के बाद आपके सामने कुछ ऑप्शन होंगे जो कि आपके सारे मैंडेटरी हैं। यहाँ पे सबसे पहले आपको नेम फिल करना है। नेम फिल करने के बाद आपको एड्रेस फिल करना है अपना, जो भी आपका एड्रेस है जो आपने रजिस्ट्रेशन करते वक्त फिल किया था वो आपका एड्रेस यहाँ पे फिल कर लेना है। एड्रेस फिल करने के बाद आपको टेलीफोन नंबर देना है। टेलीफोन नंबर देने के बाद आपको ईमेल आईडी फिल करनी है। पैन कार्ड आपका ऑप्शनल है, आप पैन अपना नंबर डालना चाहते हैं डाल सकते हैं। इसके बाद देखिए आपको स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद देखिए आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है आपको किस लिए आप ये ऐप कंप्लेन कर रहे हैं। तो यहाँ पे पैन एप्लीकेशन आपको सिलेक्ट कर लेनी है। पैन एप्लीकेशन सेलेक्ट करने के बाद देखिए यहाँ पे देखिए यहाँ पे आपको एक मैसेज टाइप करना है, यानी आप जो कंप्लेन कर रहे हैं, क्वेरी कर रहे हैं, फीडबैक दे रहे हैं, उसके लिए आपको मैसेज देना है कि आप कंप्लेन क्यों कर रहे हैं, किस रीज़न के आप कंप्लेन कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप मेंशन कर देना है कि आप फॉर्म फिल कर रहे थे पैन एप्लीकेशन के करेक्शन के लिए या फिर न्यू एप्लीकेशन के लिए। तो इसमें आप पैन एप्लीकेशन फिल करते वक्त आपके सामने एरर आया, इसमें आपकी पेमेंट तो सक्सेसफुली कट चुकी है। पेमेंट कटने के बाद आपका Refund नहीं हुआ है। Refund के लिए आपको यहाँ पे देखिए अपना टोकन नंबर देना है। जब आप पैन कार्ड की एप्लीकेशन के लिए फॉर्म फिल करें तो आपको एक पैन कार्ड का टोकन नंबर मिला होगा, तो टोकन नंबर को आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है। टोकन नंबर मेंशन करने के बाद आपको कैप्चा फिल करना है, यानी राइट कैप्चा आपको यहाँ पे फिल करना है और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपकी कंप्लेन सबमिट हो जाएगी सक्सेसफुली। अब देखिए कंप्लेन सबमिट होने के बाद आपके रजिस्टर आपने जो ईमेल दिया है आपके उस पर एक आपका मैसेज आएगा एन एस डी एल की तरफ से कि आपका जो कंप्लेन है वो आपकी रिसीव कर ली गई है और within twenty four into forty eight hours के बाद आपकी पेमेंट सक्सेसफुल आपकी Refund कर दी जाएगी। और फिर आपको 24 घंटे बाद एक और दोबारा मेल आएगा एन एस डी एल की तरफ से कि आपकी पेमेंट आपको Refund कर दी गई है आपके सेम पेमेंट मेथड में। तो इस तरीके से आप अगर आपकी पेमेंट कट चुकी है एन एस डी एल की वेबसाइट पे अपना पैन कार्ड एप्लीकेशन को अप्लाई करते वक्त या उसके अंदर करेक्शन करते वक्त, तो अगर आपकी पेमेंट Refund नहीं आई है तो कैसे आपको Refund लेना है उसकी जानकारी मैंने आपको इस वीडियो में दे दी है। लेकिन मोस्टली केस क्या होता है, आपकी जो पेमेंट कटती है वो आपको 24 घंटे के अंदर आपकी Refund कर दी जाती है सेम पेमेंट मेथड में। तो अगर आपकी पेमेंट Refund नहीं होती है तो आपको ये तरीका आपको अपनाना है। तो दोस्तों आपको आज की वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you.